सिक्षिक दिवस समान सम्मारों के अफसर पर शिवाजी नगर कॉलोनी गेस्ट हाउस परसर में दीप्राज्वलत कर कारक्रम का शुभारम किया गया जिसमें मुक्य अति थी अनुसूचित जाती आयोक के अध्यक्ष मुकेश कुमार खड़क सिंग चोहान वश्टि अति थी अशुक खना रहे वही कारक्रम का संचानल मास्टर यश्पाल शर्मा ने किया कारक्रम में पंडित पूना नंतिवारी के सेवा निवरित प्रधानाचारे बाबु सिंग शाक के सहित दर्जिनु सिक्षिकों को सम्भानित क्या गया आपको बता दे कि कारक्रम का समापन राष्टगांग की साथ हुआ जस्पूर से प्रधीप श्रिवास्तव के रखूँ सर्व पल्ली डक्टर राधा कृष्णन जी का जन दिन था जन दिवस था जिस जन दिवस तो पांस सितंबर को सिख्षक दिवक्स के रूपे बनाया जाता है और आज इस हौल में हमने सभी प्रभुद्य सिख्षक बुलाए वे थी बहुती प्रतिवासाल सिख्षक रहे हैं उनको बुलाया उनको सम्भानित किया मालिया रपन करके सम्भानित किया अंगबस्त्र पुर्दान करके उनको सम्भानित किया और सभी सभी सिख्षकों को अंगे प्रसंति पत्र दे कर गिंद्र है उसको पुर्दान किया उनको लिको डिया और सम्हमें आज हमारे सी एश्टियो कि अध्यक्स बुख्यम्केशकुमार जी वस्तित रहे मैंने यहां पर द्यक्स्ता की और मुष्टर अशोख खंडा निया जो समासेवी है वही यहां पर श्तित रहे हैं और साथ में जितने भी हमारे परभूध्ध टीचर थी जो अपने इपने चेत्रों में एक इतिहास रचा है जिनके प उन टीचरों को और जो राष्ट के निर्वाण में बहुत ही अच्छे सुडेंट का जिन्होंने विकास किया उन पहुने सम्वानित किया आरत रतन सरपरली सिंगे लादा किसिंगी के जनों सब के जैनती के उप्रक्ष में जो सिख्षक दिवस के रूप में पूरे भारत रतन ही नहीं पूरे विश्व में मनाया जाता है और इसमें जो अपने गुरू हैं उनके लिए जो सम्मान और कही जगे पूजा पाड़ मी की जाती है उनके पृतिये उस लूप में गुरू के सम्मान के रूप में गुरू के सिख्षक दिवस के रूप में मनाया जाता है इसी उपलक्ष में आज खड़क्षिंग जी के अवास पर ये कारिक्रम हमारे सर्माजी भी थे एस्पार सर्माजी और हमारे सोक मार सन्ना जी और यहां पर बहुत बिभिन बिभिन उसके जो हमारे स्कूलों के प्रंसिपल प्रधाना चार्या है और जिन सिख्षकों नों इसी छेत्र में सिख्षा के उसमें बहुत योग दाल दिया उनको हमने सम्मानित चाहे जिनकी लगबग संख्या पैस्टालिस के आसपास लोग थी और ये जो कारिक्रम है बहुत अच्छा क इस महाने जो लोगों में सिख्षा के सहीयोग में और काम किया था उनको हम उनके दर्संग भी हुए और उन लोगों का असिरवादी हम लोगों को प्रांग हुआ